सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएँ।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप देख रहे हैं NIOS DLED video lecture series 504 और 505 कोर्स के लिए। तो अब तक आपने अगर पहले के वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं 504 और 505 के, उन्हें ज़रूर देखिए। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक मिल जाएगी, जहां आपको सभी लेक्चर्स अभी तक के जो दिए गए हैं वो देखने मिल जाएंगे, तो उन्हें आप ज़रूर देखिएगा। और आज इस लेक्चर में हम आगे बढ़ रहे हैं और कवर करेंगे अगला टॉपिक जो कि है कोर्स 504 का block 1 का Unit 4 यानी कि ईकाई 4 का अगला टॉपिक है ये। हम अभी गणित की विधियां, गणित की पद्धतियां, प्रणालियां पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने आगमन और निगमन विधि, इंडक्टिव और डिडक्टिव मेथड को कवर किया था और आज हम दूसरी विधि कवर करेंगे जो कि है विश्लेषणात्मक और संश्लेषणात्मक विधि यहाँ पर हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये विधि कहलाती है एनालिटिकल, एनालिटिक और सिंथेटिक मेथड जिसे हम कहेंगे इंग्लिश में। और इसकी शुरुआत इस तरह से की गई है कि हम ज्योमेट्री की बात करें या बीजगणित की, ज्यामिति या बीजगणित की बात करें तो इस तरह के कॉन्सेप्ट आपने देखे होंगे जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूं। जैसे कि एक कंडीशन है, यदि ए सत्य है, यानी कि अगर ए ट्रू है इसलिए बी सत्य है, यानी कि ए सत्य है इसलिए बी सत्य होगा और अतः सी सत्य होगा। तो ए बी सी की एक कंडीशन बताई गई है। अब यहाँ पर यह बताया गया है कि ए की सत्यता की जानकारी है, यानी कि ए के बारे में हमें पता है कि ए ए यहाँ पर आप एक कंडीशन समझिए जो भी समझिए जो कि मैथ में कोई भी कंडीशन हो सकती है। यहाँ ए अगर की सत्यता की तो हमको जानकारी है, यानी कि एक कंडीशन हमको पता है, और सी की स्थिति अज्ञात है, यानी कि सी के बारे में हमें नहीं पता है कि सी सत्य है या नहीं है। तो एक तरह का मैथमेटिकल प्रश्न आप मान लीजिए कि एक कंडीशन आपको दी गई है जिसे ए कहा गया है कि अगर ए सही है जिसके बारे में हमें पता है तो हमें सी पता करना है, सी के बारे में हमें नहीं पता है। तो ये इस तरह की बात है। और इसकी सत्यता को सुनिश्चित करने के लिए, यानी कि सी सही है, सी की स्थिति क्या है, तो इसके लिए हम आ, कुछ चीज़ें बताई गई हैं यहाँ पे। जैसे ए से सी तक की प्रक्रिया को आ, जारी रखना ही संश्लेषण कहलाता है। यानी कि देखिए इसको एक एग्जांपल से समझिए। मान लीजिए कि ए इक्वल टू बी है आ, और यहाँ पर बताया गया है, तो आपको सिद्ध करने को अगर कहा जाए कि सी क्या होगा या फिर ए इक्वल टू सी होगा या नहीं होगा, यानी कि एक कंडीशन देते हुए आपको दूसरी कंडीशन को कहा जाए कि आप सिद्ध कीजिए ये सही होगी या नहीं, तो इस तरह की प्रक्रिया को संश्लेषण हम कह सकते हैं। यहाँ पर ए से सी तक की जो प्रक्रिया पहुंचने तक की है तो वो उसको संश्लेषण कहा जाएगा। ये, लेकिन अन्य तरीके से कभी-कभी विद्यार्थी अज्ञात से ज्ञात का अनुसरण करते हैं, यानी कि कई बार हम जो हमें सिद्ध करना है, मान लीजिए हमको कोई कंडीशन सिद्ध करनी है तो उसको लेकर चलते हैं और जो हमको दिया गया है, जो हमको ज्ञात है, जो कंडीशन के बारे में कहा गया है उसकी तरफ चलते हैं, तो उसे विश्लेषणात्मक विधि कहा जाता है। इसमें आप अभी कंफ्यूज मत होइए, मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ आगे, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ये।
विश्लेषणात्मक विधि में हम अज्ञात समस्या को आसान भागों में विभाजित करते हैं और शुरू से ही ये देखते हैं कि कैसे इसके हल तक हम पहुँच सकते हैं, चीज़ों को आगे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते हैं कि हमें क्या प्राप्त करना है। तो अगले कदम और जो हमारे जो भी स्टेप्स होते हैं किसी सवाल को हल करने के, उसके अनुसार ही होते हैं ऐच्छिक परिणाम प्राप्त करने के लिए। इसी को कहा जाता है विश्लेषण विधि। आप उदाहरण से समझिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो विश्लेषण विधि की प्रकृति यहाँ पर दो तरह से बताई गई है। ये निष्कर्ष से परिकल्पना की ओर चलती है, ये विधि अज्ञात से ज्ञात की ओर चलती है। तो सिंपल है कि यहाँ पर हमें जो पता करना है या जो सिद्ध करना है उसे हम लेकर चलते हैं और पहुँचते हैं वहाँ तक जो हमें दिया गया है। और सिंपल सी बात है कि यहाँ निष्कर्ष से हम पहले लेके चलते हैं जिस पे हमें पहुँचना है और सवाल सॉल्व करते हैं, यानी जो अज्ञात है उससे ज्ञात की ओर चलते हैं। अब इसको एग्जाम्पल से आप समझिए, बिल्कुल ऊपर दी गई बात आपको आसानी से समझ में आएगी। अभी अगर आप कंफ्यूज हैं तो उदाहरण दिया गया है, देखिए यदि यहाँ ए अपॉन बी है equal to B C upon D है, यानी कि ये हमें दी गई है कंडीशन, यदि ए सत्य है, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा था A equal to B equal to C equal to, माफ कीजिएगा, A upon D equal to C upon D है, यानी कि ये अगर है तो सिद्ध कीजिए कि A C minus two B square upon B equal to C square minus two B D upon D होगा। तो ये एक कंडीशन हमको दी गई है कि ये है तो सिद्ध कीजिए ये होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, अब विश्लेषणात्मक विधि को समझिए, इससे आप आसानी से। विश्लेषणात्मक विधि में हम क्या करेंगे, जो हमें सिद्ध करना है, जो राइट में दिया गया है आप देख सकते हैं A C minus two B square upon B और C square minus two B D upon D, तो इसको लेकर चलेंगे। यहाँ स्टेप्स में देख सकते हैं आप, और इसको सॉल्व करते जाएंगे आगे जो भी इसकी स्टेप्स हैं आपने देख सकते हैं। इसमें जो भी स्टेप्स फॉलो की गई हैं वो आप सवाल जो सॉल्व किया गया है उसको देखें। तो यहाँ हमने जो सिद्ध करना है उसको लिया सबसे पहले और उसको आगे स्टेप बाय स्टेप हमने उसको हल किया और हम पहुंच गए आखिर में इस बात पर कि ए एक अपॉन डी इक्वल टू यानी कि बराबर है सी अपॉन डी के। तो देखिए यहाँ हमने शुरू किया सिद्ध करने को लेकर, जो हमें सिद्ध करना था, जो हमें पता नहीं था, यानी जो हमें अज्ञात था, और उसकी तरफ हम बढ़े जो कि हमें दिया गया था, जो कि था A upon B equal to यानी कि बराबर है सी अपॉन डी के। तो ये होती है विश्लेषणात्मक विधि। आप समझ गए होंगे इस चीज़ को, अब मुश्किल नहीं होगी आपको। जो ज्ञात करना है, जो सिद्ध करना है, उसको हम लेते हैं सबसे पहले और उसको सॉल्व करते जाते हैं और पहुंचते हैं वहां तक जो हमें पहले से दिया गया है, जो कि आपने इस प्रश्न में देखा। तो ये होती है विश्लेषणात्मक विधि। तो इसी को आगे सॉल्व करके दिखाया गया। यहाँ पर ऊपर गणितीय चिन्हों का उपयोग नहीं किया है, तो यहाँ बताया गया है कि इसकी जगह पर आप जो लिखा गया है, जैसे कि ऊपर लिखा गया था जो इंगित करता है, सत्य होगा, जो सूचित करता है, तो इसकी जगह हम गणितीय चिन्हों का यहाँ पर उपयोग कर सकते हैं। जो गणितीय चिन्ह बताया गया है आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, और स्टेप्स फॉलो की गई हैं और बताया गया है। तो इस तरह से आप गणितीय चिन्हों का उपयोग करते हुए ये विश्लेषणात्मक विधि में सिद्ध करने वाली चीज़ को लेकर चलते हैं और पहुंचते हैं उस चीज़ तक जो कि हमको दी गई है, जो प्रदान की गई है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। विश्लेषणात्मक तथ्यों को किसी समस्या की जांच के तथ्यों के आधार पर नहीं देखा जा सकता, बल्कि विश्लेषण को सत्य की खोज की तरह देखा जाता है। तो यानी कि यही है कि हम सत्य जो पहले से जानते हैं उस तक पहुंचने के लिए हम स्टेप्स फॉलो करते हैं, अज्ञात से ज्ञात की तरफ बढ़ते हैं। तो यही इसमें बताया गया है, जो सत्य है बस उसी को हम पहुंचते हैं उस तक, यानी कि जो हमको सही में दिया गया है। अब दूसरी विधि इसके कंपेयर में अगर देखें, संश्लेषण विधि, यहाँ पर यह बताया गया किसी समस्या का हल उपलब्ध कराती है। संश्लेषण विधि में क्या ज्ञात है और क्या प्रदान करने के लिए क्या आवश्यक है, इससे शुरुआत की जाती है। तो संश्लेषण करने से तात्पर्य है कि उन चीज़ों को एक साथ रखने से जो दूर दूर होती हैं, इसकी शुरुआत उपलब्ध या ज्ञात आंकड़ों से की जाती है। तो यहाँ हम उल्टा लेके चलेंगे। यहाँ पर देखिए, जैसे विश्लेषण विधि में हमने ये लेकर चले थे कि हमको क्या सिद्ध करना है, जो हमको नहीं पता था, जो अज्ञात था, और यहाँ हम वो लेकर चलेंगे जो हमें ज्ञात है। तो बिल्कुल सीधा उल्टा होगा उसका। आप इसको देखिए, उदाहरण से आपको समझ में आ जाएगा। सेम उदाहरण यहाँ पर लिया है जो ऊपर हमने विश्लेषण विधि में लिया। यदि ए अपॉन बी बराबर है सी अपॉन डी के, तो सिद्ध करो कि A C minus two B square upon B equal to, यानी कि बराबर है C square minus two B D upon D के। तो सेम समस्या है, बस इसमें हम लेकर चलेंगे A equal to A upon B equal to C upon D है। इस बात को लेकर चलेंगे, इस कंडीशन को लेकर हम शुरुआत से इस प्रश्न को हल करेंगे और पहुंचेंगे आ, हमारे अंत तक, जो कि है आ, जो हमको सिद्ध करना है A C minus two B square. तो ये विधि यहाँ पर बताई गई है, संश्लेषण देख सकते हैं आप, A upon B equal to C upon D कर लेकर चले और स्टेप बाय स्टेप हमने उसको सॉल्व किया और जो सिद्ध करना था वहां तक हम पहुंचे। तो यहाँ संश्लेषण विधि से सिद्ध करने का तरीका है जिसे हम अक्सर गणित में उपयोग करते हैं। तो यहाँ यही तरीका आप अक्सर गणित में इसी को उपयोग किया जाता है कि जो हमको दिया गया है और उसको लेकर चलते हैं और सिद्ध करने वाली चीज़ तक, जो नियम हमको सिद्ध करना है, जो सिद्ध करने को बोला कहा है, बोला बोला गया है, उस तक हम पहुँचते हैं। तो संश्लेषण विधि में कुछ भले ही ये अव्यवस्थित दिखाई अव्यवस्थित दिखाई दे, लेकिन सत्य यही है कि जब ये विधि हमें सत्य को खोजने का मार्ग प्रदान करती है, इस विधि में, इस स्थिति में विश्लेषण और संश्लेषण विधि एक दूसरे के लिए संपूरक का कार्य करती हैं। तो सिंपल सी बात है, दोनों एक दूसरे की बिल्कुल उल्टी हैं। वहाँ हम विश्लेषण विधि में जो सिद्ध करना है उसको पहले लेकर चलते हैं, पहुँचते हैं उस चीज़ तक जो हमें दिया गया है, और यहाँ हमें जो दिया गया है बताया गया है और उससे हम उल्टे में जाते हैं जो हमें सिद्ध करना है संश्लेषण विधि में। तो विश्लेषण और संश्लेषण विधि को गणित की कुछ ऐसी समस्याओं में लागू किया जाता है जब हमें ये दिया गया हो कि मान लीजिए हमें इस टाइप की कुछ समस्याएं दी गई हैं कि यदि ऐसा है तो सिद्ध करो कि वैसा होगा। तो आप समझ रहे हैं इस तरह की जो समस्याएं होंगी तो इस तरह की समस्याओं में हमें इन दोनों विधियों का उपयोग होगा। तो जैसे कि मान लीजिए एक एग्जांपल और देता हूं, यदि दिया गया है कि एक त्रिभुज समद्विबाहु है, यानी कि जिसकी दो भुजाएं बराबर हैं, तो सिद्ध करो कि समान लंबाई की भुजा के सामने के कोण भी आपस में बराबर होंगे। तो यहाँ देखिए एक सवाल किया गया कि यदि ऐसा है तो सिद्ध कीजिए कि वैसा होगा। तो इस तरह की समस्याएं जो होती हैं, चाहे वो ज्यामिति की हों, बीजगणित की हों या जो भी हों, इस तरह की समस्याओं को हल करने में संश्लेषणात्मक और विश्लेषणात्मक विधि का हम उपयोग करते हैं अलग-अलग स्थितियों के अनुसार। तो मुझे लगता है ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। विश्लेषणात्मक मतलब जहां हम जो हमें अज्ञात है, जो हमें सिद्ध करना है, उस कंडीशन को लेकर चलते हैं, और जो हमें ज्ञात है उसकी तरफ उसकी तरफ पहुंचते हैं, उसे सिद्ध करते हैं एक तरह से। और संश्लेषणात्मक में इसका बिल्कुल उल्टा होता है, जो हमें दी गई है कंडीशन, जो हमें ज्ञात है उसको लेकर चलते हैं और पहुंचते हैं, सिद्ध करते हैं उस चीज़ को जो हमें सिद्ध करने को बता बोली गई है। तो एग्जाम्पल से आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन आप मत रखिएगा। एग्जाम्पलों से ही मैथ समझ में आता है, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। तो इस इस टॉपिक को मैं बस यहीं तक रखूंगा, क्योंकि विधियां एक एक करके समझेंगे हम, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षाओं के लिए। तो बस इस टॉपिक को इतना ही रखते हैं और अगले लेक्चर्स में हम आपसे बात करेंगे और कवर करेंगे अगली विधि को। तो तब तक आप इस वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो, और शेयर कीजिए अपने साथियों से, सब्सक्राइब कीजिए आगे के वीडियोस के लिए, और घंटी के आइकन को ज़रूर दबाइएगा। Thank you.